सब्सक्राइब करें अपने YouTube channel learn about medicine को और बेल आइकन दबाएं लेटेस्ट नोटिफिकेशन पाने के लिए।
हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते दोस्तों। quetiapine एक एंटीसाइकोटिक ग्रुप की दवा है जिसे atypical neuroleptic class में रखा गया है। यह डोपामिन तथा सेरोटोनिन रिसेप्टर को ब्लॉक करके अपना कार्य करता है। quetiapine सिर्फ और सिर्फ टेबलेट फॉर्म में बनाई जाती है और अगर इसकी स्ट्रेंथ की बात करें तो मुख्य चार अलग अलग स्ट्रेंथ में अवेलेबल है, जैसे कि 25 मिलीग्राम, 50 मिलीग्राम, 100 मिलीग्राम तथा 200 मिलीग्राम। और जैसा आप सभी को पता है quetiapine दवा का जेनरिक नेम है जिसे हम केमिकल नाम भी कहते हैं। जब भी हम इसको मेडिकल स्टोर पे खरीदने जाते हैं तो ये अपने जेनरिक नाम के साथ साथ कुछ अन्य नामों से भी मिल जाता है जिसे हम इसकी ब्रांड नेम कहते हैं। कुछ पॉपुलर ब्रांड नेम quetiapine की जैसे कि Q ten tablet, Qutipin tablet, Seroquel tablet, ये इसके कुछ पॉपुलर ब्रांड हैं जो मैंने आपको बताई। और हो सकता है इसके अलावा किसी अन्य नाम से यह टेबलेट आपको मिल जाए जो ईजीली अवेलेबल हो, उसे आप खरीद सकते हैं क्योंकि जो दवा का मूल नाम रहेगा वो quetiapine ही रहेगा। वीडियो के आगे के पार्ट में इसके यूजेस के बारे में जान लेते हैं, इस दवा के क्या क्या यूजेस होते हैं। जैसा कि हमने जाना था एंटीसाइकोटिक क्लास की दवा है, तो इस दवा का प्रयोग मानसिक विकारों को ठीक करने के लिए किया जाता है, जिसमें मुख्यतः इसका प्रयोग सिजोफ्रेनिया जिसे स्किज़ोफ्रेनिया भी कहते हैं, इसकी बीमारी में किया जाता है। ये एक मानसिक विकार है जिसमें व्यक्ति को भ्रम तथा अव्यवस्थित सोच रहती है, उसे अजीब प्रकार की आवाज़ें सुनाई देती है जिससे कि वो बेचैन सा रहता है। और इस बीमारी में पॉजिटिव, पॉजिटिव सिम्टम्स तथा नेगेटिव सिम्टम्स दोनों ही प्रकार के सिम्टम्स देखने के लिए मिलते हैं। पॉजिटिव सिम्टम्स में उसे भ्रम रहेगा, अव्यवस्थित सोच रहेगी, व्यवस्थित तरीके से बोल भी नहीं पाएगा। और नेगेटिव सिम्टम्स में व्यक्ति खुशी के माहौल में भी गुमसुम सा बैठा रहता है, बोलने में उसको शंका महसूस होता है, किसी से रिलेशनशिप वो नहीं बना सकता। इस प्रकार से स्किज़ोफ्रेनिया नाम की बीमारी होती है। और यहाँ पे इसके यूजेस के लिए कुछ कंफ्यूजन है। विकिपीडिया में लिखा गया है कि सिजोफ्रेनिया के जो पॉजिटिव सिम्टम्स तथा नेगेटिव सिम्टम्स हैं दोनों को ठीक करने के लिए quetiapine tablet डॉक्टर द्वारा दी जाती है। साथ ही जो केडीटी टेक्स्ट बुक है उसमें लिखा गया है कि सिर्फ और सिर्फ पॉजिटिव सिम्टम्स को ठीक करने के लिए इसका प्रयोग लिया जाता है। तो स्किज़ोफ्रेनिया बीमारी में जब इस दवा का प्रयोग लिया जाता है तो डॉक्टर अपने अनुभव के आधार पर इसके सिम्टम्स के लिए इस दवा का प्रयोग करते हैं। दूसरी जो बीमारी है वो है बाइपोलर डिसऑर्डर। यह एक प्रकार का मानसिक विकार है जिसमें व्यक्ति कभी-कभार अपने को, अपने आप को डिप्रेशन में महसूस करता है और कभी बहुत ही ज़्यादा उत्तेजित हो जाता है। इस स्थिति को कंट्रोल करने के लिए भी यह दवा दी जाती है। साथ ही मेजर डिप्रेसिव डिसऑर्डर नाम की बीमारी जिसे सामान्य भाषा में डिप्रेशन और हिंदी में अवसाद कहते हैं, इसको ठीक करने के लिए भी यह दवा दी जाती है। साथ ही quetiapine जो इसके ग्रुप की दवा है इन सभी से ज़्यादा सेडेटिव प्रॉपर्टी रखता है। इसी कारण से कभी-कभार as a off label use doctor नींद के लिए भी इसे प्रिस्क्राइब करते हैं, तो नींद की दवा भी कुछ पेशेंट इसे कहते हैं। और जो मैंने यूजर्स बताएं इसके अलावा भी किसी अन्य बीमारी में डॉक्टर अपने एक्सपीरियंस के अनुसार इस दवा का प्रयोग ले सकता है। quetiapine tablet के सिमिलर एक और दवा है जिसका नाम है ओलेंजेपिन। ये भी इन सभी बीमारियों को ठीक करने के लिए प्रयोग में लाई जाती है और इस ओलेंजेपिन दवा के लिए मैंने अलग से वीडियो बनाया है जो भी बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो है। यदि आप में से कोई देखना चाहता है तो ऊपर आई बटन पर क्लिक करके देख सकते हैं, साथ ही डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दिया है, वहाँ पर भी क्लिक करके ओलेंजेपिन टेबलेट के बारे में आप जान सकते हैं। वीडियो के आगे के पार्ट में हम जानते हैं quetiapine tablet के क्या क्या साइड इफेक्ट होते हैं यदि किसी व्यक्ति को हो सकते हैं। जो मोस्ट कॉमन साइड इफेक्ट है उसमें स्लीपीनेस व्यक्ति को लग सकता है, नींद आ सकती है, साथ ही कॉन्स्टिपेशन होना, बहुत ज़्यादा देर खड़े होने पर ब्लड प्रेशर उसका लो हो जाना, ब्लड शुगर लेवल व्यक्ति का बढ़ सकता है, वेट गेन होना, ड्राई माउथ होना, साथ ही जो इरेक्शन टाइम है वो बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाता है, व्यक्ति के जो बॉडी का मूवमेंट है वो इनवॉल्यूंटरी मूवमेंट हो सकता है, रिपीटेड मूवमेंट हो सकता है, साथ ही मानसिक विकार व्यक्ति को हो सकते हैं। इसके अलावा जब ओल्ड एज पेशेंट में दिया जाता है तो उन्हें डिमेंशिया नाम की बीमारी हो सकती है। ये कुछ साइड इफेक्ट इसमें शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म यूज में देखे गए हैं। यदि ये या इसके अलावा कोई दूसरे भी इफेक्ट आपको मिले तो तुरंत ही अपने डॉक्टर से संपर्क करें, जैसे कि प्रॉपर ट्रीटमेंट आपको दिया जा सके। अब जानते हैं quetiapine tablet की क्या डोज रहती है और किन किन दवाओं के साथ इस दवा को नहीं दे सकते। अगर डोज की बात करें तो दवा की डोज पेशेंट की एज, वेट तथा जो डिजीज़ की सीवियरिटी होती है उसके अकॉर्डिंग डिसाइड की जाती है। यहाँ पे इनिशियल जो रिकमेंडेड डोज है उसके बारे में जान लेते हैं। इनिशियली 50 मिलीग्राम से लगाकर 100 मिलीग्राम की जो टेबलेट है पेशेंट के नीड के अनुसार दिन में दो बार पेशेंट को दी जाती है, उसे खाने के बाद में देने की सलाह दी जाती है। यहाँ पर दो बार इसलिए दी जाती है क्योंकि शॉर्ट एक्टिंग MEDICINE है तो एक टेबलेट से पेशेंट को प्रॉपर रिजल्ट नहीं मिलता और कभी कभार पेशेंट को बहुत कम आवश्यकता होने पर दिन में एक बार भी दी जाती है। और जो मेंटेन थेरेपी में जब दवा दी जाती है तो ये 50 मिलीग्राम से लगाकर 400 मिलीग्राम तक की स्ट्रेंथ एज ए पेशेंट की रिक्वायरमेंट पेशेंट को दी जाती है, दिन में दो बार दी जाती है। और जैसे मैंने बताया था बहुत कम अगर आवश्यकता हो तो दिन में एक बार दी जा सकती है और उस समय पेशेंट को इस दवा को रात को लेने की सलाह दी जाती है और इस टेबलेट को हमेशा खाने के बाद लेना होता है। इस टेबलेट के साथ कई सारी एंटीसाइकोटिक MEDICINE और भी दी जाती है, परंतु कुछ दवाइयाँ ऐसी है जिसे इस दवा के साथ नहीं दिया जा सकता। अगर दे दिया जाए तो या तो इसके असर को कम कर देगा या अपने असर को कम कर देगा, और अगर बहुत ज़्यादा आवश्यकता हो तो दो डोज की एडजस्टमेंट करके दवा को दिया जा सकता है। उन दवाओं के बारे में हम जान लेते हैं कौन कौन सी दवाएं इसके साथ इंटरेक्ट करती है। उसमें सबसे प्रमुख है मैक्रोलाइड एंटीबायोटिक ग्रुप की दवाएं, जिसमें एजिथ्रोमाइसिन, एरिथ्रोमाइसिन यह मुख्य है। इसके अलावा जो एंटी फंगल MEDICINE है जैसे कि फ्लूकोनाजोल, इट्राकोनाजोल, टर्बिनाफिन, ये दवाइयाँ। इसके अलावा जो दूसरी एंटी फंगल MEDICINE है, साथ ही एंटी कन्वल्सेंट MEDICINE जिसमें phenytoin, carbamazepine, sodium valproate, divalproex और भी जो अन्य एंटी कन्वल्सेंट MEDICINE है इसके साथ नहीं दी जा सकती। इसी कारण से यदि किसी भी प्रकार की MEDICINE आपको चल रही हो, कोई MEDICINE हिस्ट्री या डिजीज हिस्ट्री हो, तो उसके बारे में अपने डॉक्टर को जरूर से बताएं, जिससे कि प्रॉपर डोज आपको कैलकुलेट करके दी जा सके और डिजायर इफेक्ट आपको मिले।
और दोस्तों इसी के साथ मैंने कंप्लीट इन्फॉर्मेशन quetiapine tablet के बारे में बता दी जो पेशेंट के लिए इंपॉर्टेंट थी। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। यदि वीडियो आपको पसंद आया तो जरूर इसको लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर करें जो किसी और के भी काम आ सके। और अभी तक आपने अपने यूट्यूब चैनल लर्न और मेडिसिन को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो नीचे दिए गए बटन को दबाकर जोर से सब्सक्राइब कर दो, पास में बेल आइकन इसे जरूर दबाएं जो आने वाले वीडियो के सभी नोटिफिकेशन आपको मिल सके और मेरे सभी वीडियो आप मुफ्त में देख सकें। आप तो अपने दोस्त मोहित आदि के साथ देखे थे अपना YouTube channel learn और medicine. Thank you friends, take care and be careful medicine users.